सारनपूर हिंदु जागरण मंच के कारेकर्थाओं ने जिलादिकारी को दिए ग्यापन के माध्यम से मुख्यलादिकारी योगय शेनाद से मदर्सु के जाज कराय जाने के मांग गी हिंदु जागरन मंच के प्रांथ संपर प्रमुक ठाकुर सूरेकान सिंग के नेतवर्ट में कलेक्टर पहुंचे जिलादिकारी के माध्यम से मुख्य मंत्री युगय अतिनाथ को एग्यापन पेशित किया इस दोरान हिंदू जागरन मल्च के प्रांट संपर पुर्मुक ठाकुर सूरेकान सींग ने कहा कि 22 सितंबर 2021 को उत्तर परदेश एटियस ने अवैद धर्मातरन का दिश्वियापी सिंडिकेट चलाने वैद धर्मातरन है तो विदेशों से हवाले के लिजरिये फंडिंग करने में मोलाला कलीम सुद्धिके को गरफतार किया है जो शरीयत के अनुसार विवस्तर लागू करने है तो जन संख्या अनुपात बदलने के उदेश से रहत सर पर धर्मातरन का अवैद रैकेट मदर्सों के फंडिंग से तयार किया है ये लोग भड़काओ सहीते और वीडियो पर सायत करते थे जो लोगों को उक्साने का कारे करते थे हिंदू जागन मंच ने उत्रपरदेश शरकार से निमने बिंदों पर जाच करवाने और कठोर कारवाई करन जाने की मांग की है आज है हिंदू जागन मंच मेरट प्रांत के सभी 21 जिलों में जो ये घरमांतरन की पस्चिम उत्रपरदेश में बहुत बड़ा रैकेट जो का खुलासा हुआ है इसकी गहनता से जाच करने के लिए और एक पांच सूत्रिय मांग को रखते हुए कि इसके किन-किन बिन्वों पर विसेशत जाच की जाए इसको लेकर के आज जिलादिकारी को एक ज्यापन प्रस्तुत करने आया है जो इस प्रकार हैं कि जो लोग इस घटना में सहवागी हैं उनके रुद्देश द्रों की कारवाई की जाए इन मदर्सों की माननेता की जा से जाच की जाए मदर्सों में तालीम देने वाले मौल भी कहां के हैं उनकी पारिवारिक बश्भूमी क्या है इससे पहले कहां थे और उनका चालचनन क्या था इन सब तत्यों की जाच की जाए मदर्सों में किन लोगों का आना जाना रहता है उसके लिए कैमरे लगवाने क कादेश दिया जाए